दोस्तों हमारे पास एक प्रिंटर आया हुए जिसका माडल आप देखेंगे तो यह है एल 32 का हो सकते हैं आपके पास एक 30 का हो यह तो फिर हो सकता है कोई सभी प्रिंटर हो इंजेट का एपसन का तो यह उसमें अक्सरा आप देखेंगे कि यह इस तरह से इंक बाज आते हैं अगर आप हेट लिंग करते हैं तो इंक बाज आता है और लीचे देखेंगे तो यह प्लसिंग कर रहा था तो पूरा इंगिलिया तो इसको आप कैसे ठीक करोगे तो इसमें जो हैं आपका दो कंडिशन है दोस्तों अगर आप चाहें तो इसका इंपाइट चेंज कर सकते है और अगर आप चाहें तो उसको आप निकाल के सुखा के धोंके फिल लगा सकते हैं तो इसको हम निकालेंगे कैसे तो चलिए देख लेते हैं तो यहां पर जैसे आप देखेंगे तो लाइट जला लू थोड़ा यह देखिए यह पूरा इंक जो है ना पूरा इंक गिर गया भाइस यह देखिए तो इसको हम आज ठीक करने वाले हैं तो उसके लिए हमें पढ़ेगा इसको ड्रायवर के जभर्यत तो उसके लिए यहां इसक्रू है तो हम खोलेंगे तो यह इस तरह से आप खोलेंगे ना यह खुल जाएगा अब उसके बाद इसको आप थोड़ा सा इस तरह से इसको निकालेंगे तो धिरे-धिरे निकल जाएगा बाहर थोड़ा आराम से निकालना एक्ष्वल में क्या इसमें लॉक लगा रहता है वो तूर सकता है अब इधर से भी थोड़ा से निकल गया और जैसे आप देखेंगे न तो इसमें पूरे इंक गिरा हुआ जेख सकते हैं तो इसका में प्रॉब्लम ही है कि यह भर गया है तो इसको हमें निकालना है तो निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहां से खोलना पड़ेगा इस पुरू है इसको हम निकाल लेंगे आप यह भी निकल गया अब तो आप क्या करने दोस्तों जैसे आप यहां पर देख रहे ना यह इस टाइप से गेप तो इसको क्या करने आपको इस तरह से आपको नुकीली चीज को घुशा देना है अब इसको आप जैसे खीचेंगे ना तो यह आजाएगा बाहर यह देखिए और इसको जैसे आप देखेंगे ना तो देखिए यह बिल्कुल फूल हो गया है एकदम भरा हुआ है इसकी वज़े से यह इंक फेक रहा था बाहर तो इसको हम चली आगे का प्रोसेस देख लेकर लेकर आए तो दोस्तों इसका जो इंक है ना ओ तो मैंने फिलाल बाहर में कश्ड़ जगा में फेक दिया अब इसमें जो गद्दा लगा हुआ है उसको हमें निकाल के इसमें डा निसको हमें तो बिल्कुल हलकर ले या ठीक है उससी तरह से मैं इसको भी धो दिया हूं तो अब क्या करना है धिल जैसे कि आप उससे देखेंगे तो धो आप इशने करना होunu है तो थोड़ा थोड़ा तो एक खाचा टाइब का बना हुआ है देख सकती है का वी कर बना यह खाचा जो है उसी में बैठी तो चले इस तरह से आपको वन बाइवन करके लगा लेना है और सेकेंड में आपको इसको लगाना है इस तरह लग जाएगा इसको आप अच्छे से थोड़ा से दबाएंगे तो अपने जगह बैड़ जाएगा उसकी तरह से इसको भी आपको इस तरह से लगा लेना है, यह इस तरह से लग जाएगा, और इसको उप जगा बना लेना, ताकि यह दूसरा वाल भी घुर झाए, मतल्य लास्त है वो तो यह जो है इस तरह से यह बराबर चला जाएगा थोड़ा से इसको जगा बनाना पड़ेगा थोड़ा सा फिर वो फिता जाएगा तो आपको क्या करना है इस तरह से आपको कुछ जुगाल ले लेना है और इसको घुसाक है न इसको आप बराबर करेंगे इस तरह से तो जग बना लेगा और उसके बाद जो है अपने आप अपने जगा में बैड़ जायाएगा तो दोस्तों यहाँ पर जैसे आप देखेंगे तो यह बिल्कुल बरावर हो गया है अब यह असानी से लग जाएगा तो उससे पहले आपको और क्या करने देखिए यहाँ पर जो इंक गीरा हुआ है ना यह देखिए यह सब को आपको अच्छे से साप कर देना है ने तो इसस दोस्तों आप जो है असानी से फ्री में अपना काम कर सकते हैं आपको मार्केट वयरे जाने के कहीं ज़र्ण नहीं है और कि अपना और काम आ बना सकते हैं घर पर करें तो उसके बाद ये इतना हो जाने के बाद हमें क्या क BIG कि इसको जैसे हम नीकाले थे ना तो जैसे आप देखेंगे तो यह खाचा लगा हूआ यहां पर यह वाली खाचा तो उसमें यह घुष देगा ठीक है तो उसके लिए आपको धिरे-धिरे-धिरे-धिरे आपको इस तरह से लगा देना है खाचा को एक बार देख लेए अच्छे से तो यहां पर यहां पर एक स्कूरूल लगा था उसको हम लगा देंगे तो चलिए यहां पर देखेंगे न को इस फूर लग गया है अभी इसके जो कवर है न उसको थोड़ा से साप करती इसको भी लगा देने उसके बाद इसको जैसे अपन निकाले थे न से वही ताइप से लगा देंगे तो इसके लिए आपको इस तरह से लगाना है थोड़ा गेप छुणन है और इसको इधर मतलब इस साइड ऐसे पेल देना है तो चलिए यह लग गया देखिए एक बार में लग जाए तो इसका जो इंक पैट को फ्री में आप ठीक कर सकते हैं दोस्तों कहीं भी मार्केट वागर अगर भाटकने की जोरत नहीं है इसको आप घर पर ही असानी से कर सकते हैं